नमस्कार दोस्तों, vedic-Astro में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि सिंपल रेमेडीज हम अपने ही कर्मों से कैसे सही करें। हम सबको पता है कि कर्म जो है काफ़ी सारी चीज़ें चेंज कर सकती हैं और काफ़ी सारी चीज़ें सच बताऊं तो कर्म पे निर्धारित होता है, निर्भर करता है। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अपने ही कर्म से अपने आप किसी भी प्लेनेट की रेमेडी आप कैसे करें। ठीक है, तो इस वीडियो को देखने के लिए आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कि अपने ही कर्मों से सारे प्लैनेट्स की रेमेडी आप कैसे कर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इसमें हम बात करेंगे कि अपने ही कर्मों से सारे प्लैनेट्स को हम कैसे सही कर सकते हैं। देखिए, जो ये भी ये जीवन हमें मिला है, इस जीवन में जो भी हमारे प्लैनेट्स प्लेसमेंट है और जिस तरह से वो इम्पैक्ट करते हैं हमारे लाइफ को, ये कहीं ना कहीं हमारे पिछले जन्म के कुछ ना कुछ कर्म होते हैं जिसमें हम कह सकते हैं वो इस जन्म में हमें मुश्किलों में डाल देते हैं। और कुछ ऐसे रिश्ते होते हैं जिनको हमें सही करने से हम अपने कुछ चुनिंदा प्लैनेट्स को हम सही दिशा में ले सकते हैं और अगर वो हमारे जीवन में अशुभ फल दे रहे हैं तो वो शुभ फल देने लग सकते हैं। वो हमारे ऊपर है। हर प्लैनेट एक सदस्य, एक इंसान, एक रिलेशन को दर्शाता है, तो हमें उसी प्लैनेट के रिलेशंस को अच्छा करना है अपने कर्मों से, तो ऑटोमेटिक वो प्लैनेट अच्छे और शुभ फल देने लगेगा। ठीक है, देखिए, हम मन से किसी भी प्लैनेट को सही करना चाहते हैं तो हमें अंदर से अपने आप को चेंज करना ज़रूरी है। जैसे मैं सारे प्लैनेट्स के बारे में बताऊंगा कि वो कौन-कौन से लोगों को, कौन-कौन से रिश्तों को रिप्रेजेंट करता है, जिससे आप उन प्लैनेटों को अगर आपको सही करना है, सिंपल आप उन रिश्तों को निभाएं, अच्छी तरह उनसे संबंध बनाएं, तो धीरे-धीरे करके आपके जो प्लैनेट्स हैं, जो आप देख रहे हैं कि वो आपके जीवन में अड़चन और मुश्किलें ला रहे हैं, वो सारी मुश्किलें धीरे-धीरे करके ठीक हो जाएंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन सा प्लैनेट, कौन सा रिश्ता, कौन सा इंसान जो है आपके लिए की रहेगा अकॉर्डिंग टू द प्लैनेट्स. ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें मैंने एक छोटा सा नोटपैड बनाया है आप लोगों के लिए, जिसमें आप लोगों को पता चल जाएगा कि हमें कौन से प्लैनेट के लिए किस रिश्ते को अच्छी तरह निभाना जरूरी है। देखिए, मैं इस वीडियो को इसलिए बना रहा हूं क्योंकि देखिए रेमेडी कई सारी तरीके की होती हैं, लेकिन असलियत में रेमेडी तब काम करेगी जब हम अपने से चीजें बदलना चाहेंगे, ठीक है। तो अगर जैसे मैं बात करूं, शुरुआत हमें करनी है सूर्य से। सूर्य जो है इस सूर्य मंडल के सबसे इंपॉर्टेंट प्लैनेट है, ठीक है। तो अगर मैं Sun की बात करूं, वो हम सब जानते हैं Sun जो है एक आत्मिक प्लैनेट है, आत्मा का प्लैनेट है। तो हमें Sun जो है अगर हमारे पिता को रिप्रेजेंट करते हैं तो हमें अपने पिता से रिलेशन अच्छे रखने हैं, जिससे हमारे जो सूर्य है वो अच्छे फल देंगे। अगर कहीं पे भी आपके सूर्य अच्छे फल नहीं दे रहे हैं, किसी भी चीज़ों में आप लग रहा है कि सूर्य है जो कि वीक है आपके कुंडली में और वो बुरे फल दे रहा है या वो मुश्किलें ला रहा है, तो आपको अपने पिता के साथ संबंध आप अच्छे करें, उनका ख्याल रखें, उनकी बातें सुनें, उनसे बहस ना करें, तो ऑटोमेटिकली आपका सूर्य बहुत ही अच्छा हो जाएगा। ऐसे ही अगर हम चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा जो है एक माता का कारक है, तो हम अपनी माता की रेस्पेक्ट करेंगे, माता की ख्याल रखेंगे तो चंद्रमा हमेशा हमेशा के लिए आपके अच्छे फल देने लगेगा। वैसे ही चंद्रमा अगर राहु और केतु से संबंध बना ले तो वो हम कह सकते हैं कि हमारी सास को भी रिप्रेजेंट करता है। तो चंद्रमा जो है हमारी सास है, कोई भी बूढ़ी माँ है जिसके अगर किसी का भी आप चंद्रमा सही नहीं है तो किसी भी बूढ़ी माता को वो अगर ख्याल रखे, देखभाल करे तो ऑटोमेटिकली उनका जो चंद्रमा है वो बहुत ही शुभ फल देने लगेगा। ऐसे ही अगर बात करें मंगल की, मंगल जो हैं आपके छोटे भाई हैं या किसी भी इंसान है जिनको आप छोटे भाई जैसा देखते हैं, उनका आप ख्याल रखें, उनके साथ अच्छे संबंध बनाएं तो ऑटोमेटिकली मार्स या मंगल जो है आपकी कुंडली में अच्छे फल देने लगेंगे। ऐसे ही अगर हम बुध की बात करें, बुध जो है सिस्टर का या बहन का कारक है, बुआ का कारक है या मौसी का कारक है, तो इसके लिए इन रिश्तों को अगर आप अच्छी तरह से निभाएंगे तो बुध जो है आपकी कुंडली में अच्छे फल देने लगेंगे। वैसे ही अगर हम जुपिटर की बात करें, गुरु की बात करें, उनके नाम से ही हमें पता है जो हमारे गुरु हैं उनकी रेस्पेक्ट करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने गुरु का रेस्पेक्ट नहीं किया तो किसका रेस्पेक्ट किया? जिनसे आपने ज्ञान अर्जित किया। ज्ञान क्या है? ज्ञान वो है जो कि आपको एक अंधकार से प्रकाश की तरफ ले जाए, चीज़ों को समझने की शक्ति दे, तो वो गुरु देते हैं। तो गुरु की इज्जत करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप गुरु की इज्जत करते हैं तो गुरु जो है आपके अच्छे फल देंगे और आपको ज़िंदगी में बहुत ऊंचाई तक ले जाएंगे। गुरु एक बहुत ही बड़े प्लेनेट है, इंपॉर्टेंट प्लेनेट है हमारी कुंडली में, तो हमें जो भी जो रेस्पेक्टेड टीचर्स हैं उनको हमें रेस्पेक्ट करनी चाहिए और कोई भी नॉलेजेबल पर्सन है उनको आप एज अ जुपिटर ट्रीट कर सकते हैं और उनसे अच्छे संबंध बनाएं, उनका रेस्पेक्ट करें, उनकी बातें सुनें, उनके मार्गदर्शन पे चलें। ऐसे ही अगर हम वीनस की बात करें, वीनस जो है एक फीमेल का कारक है, स्त्री का कारक है। तो आपको अगर शुक्र को अच्छा करना है तो आप स्त्रियों की या औरतों की इज्जत करें, उनका रिस्पेक्ट करें, सम्मान करें, तो ऑटोमेटिकली ख्याल रखें। स्पेशली अगर आप हस्बैंड हैं, अपनी वाइफ का आप ख्याल रखें, उनकी सेवा करें, ऑटोमेटिकली ये जो वीनस है वो बहुत ही अच्छे फल देने शुरू कर देगा। शनि की बात करें, शनि से लोग डरते हैं, लेकिन शनि जो है वो सबसे की प्लैनेट है, जो वो प्लैनेट है जो हमें मेहनत करने के लिए आगे बढ़ाता है। मेहनत करने के लिए हम मेहनत करें और मेहनत करके ही उस फल को अर्जित करें, क्योंकि आप लोगों को पता है अगर हम काल पुरुष की कुंडली की बात करें तो शनि जो है 10वां घर और 11वें घर को ओन करते हैं। 10वां घर मेहनत का है और 11वां घर उस मेहनत से लाभ का है। तो इसलिए आपको हमेशा जिंदगी में मेहनत करना है और लाभ अपने आप शनिदेव आपको देंगे। तो आपको किसी भी कुंडली में अगर आपको लगता है कि शनिदेव अच्छे फल नहीं दे रहे या आपकी लाइफ में मुश्किलें लग रही हैं Saturn की वजह से और आपको Saturn की रेमेडी करनी है, तो किसी भी तो शनि जो हैं वो एक वृद्ध इंसान को दर्शाते हैं, लेबर को दर्शाते हैं। तो आपको इनका रिस्पेक्ट करना है, इनसे गलत बातें नहीं बोलनी है। स्पेशली हम देखते हैं कि हम लेबर से काफ़ी रफ बोलते हैं, जो कि सही नहीं है। आपको, आप अगर किसी को इज्जत देंगे तो आपको ही अच्छा इज्जत मिलेगा। तो इसलिए हमेशा दूसरों की इज्जत करके ही बातचीत करें, ताकि Saturn जो है वो आपका अच्छा हो और आपके जीवन में अच्छे फल दे। तो अगर हम राहु की बात करें, राहु दादा या दादी को रिप्रेजेंट करते हैं, तो आप उनका ख्याल रखें। और अगर केतु की बात करें, वो नाना या नानी को रिप्रेजेंट करते हैं, आप उनका ख्याल रखें। तो इसी तरह सारे प्लैनेट्स कहीं ना कहीं किसी न किसी रिश्ते से या इंसान से जुड़े हुए हैं। आप ऐसे अगर उन रिश्तों को या उन इंसानों के साथ अच्छे संबंध रखेंगे, अच्छे संबंध बनाएंगे, तो ऑटोमेटिकली वो प्लैनेट्स आपके लिए बहुत ही शुभ फल देने लगेंगे। अगर वो कोई भी मुश्किलें ला रहे हैं आपकी कुंडली में, तो इन्हीं रिश्तों को सही करके आप बहुत ही आसानी से अपने ही कर्मों से इन प्लैनेट्स को शुभ फल देने के लिए आग्रह कर सकते हैं और वो शुभ फल जरूर देंगे। तो दोस्तों, इसी के साथ इस वीडियो को मैं एंड करता हूं और आप मुझे बताएं अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा या बुरा लगा, जैसा भी लगा आप कमेंट्स में ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि आगे हम और भी नए वीडियोस बनाएंगे सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। Vedic-Astro की तरफ से आगे लेता हूँ।